नमस्कार दोस्तों तो मैं हूं आपकी दोसर होस्स मेगी ने फेशन अज़से देवांशी तो कैसे हो आप सब आपके आप सब बहुत ही अच्छी होगी आज का वीडियो मैं आपके लिए लेकर आ रहे हूं तो आज के वर एक रिक्वेस्टेड वीडियो है और मैंने दीवान स तुम्हेतर के लेगी मैं प्रका दहा करतां कौरिशसर दीवान से देवांशी के व्याओन सबवांशी के और रहे लिए क्या एक रहू से एक वापके लिए तुमगे मैं आपने सब्साइड देवां शेया जना है वेह जाए ज़नाए सबिशेक सा में तो उसका भी मैं अपके शेयर किया था बात मुझे कमेंट आया कि आफ तर वाश कैसा है यह मैं अपके साथ शेयर करूं तो इंसेंड में वीडियो अपके लिए बना रही है मुझे आपको अच्छा लगे तो मैं आपको सीधे लिए चलती हूं और मेरे उस दिवान सेट के तर तो आप वो डेट देखना उसके बाद से काफी 2-3-5-6 महिने हो गया है तो 5-6 महिने गुज़र गया है मुझे उससे और 6-6 महिने से उपर ही हो गया होगी तो इसलिए और वो एक बार नहीं हो कई बार वाश हो चुका है और मैं असे रखा हुआ है और कई बार वो यूस हो बार यूण चलती हूँ अपने दिवान सेट की तरफ और आपको दिखाती हूँ की रीयल मिलू मैं कह रहे हूँ वो है कि नहीं है और मुझे बाई कि आप बिद देखना मेरे उस वीडियो और आज का डश का डिखना तेखना आप तायम हो चुका है उसके बाद मैं आप से 6 सब्सक्राइब कर लिए अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है चोटी सी पहला पाना जाएगी इस तरह किस ब्राइग को पॉल पर रिट कर लेंगे तो मेरी हादने वीडियो लिटिकेशन आपको मिलती रहेगी तो प्ली सब्सक्राइब करना सपोर्ट करना बताना कि वीडियो आपको कैसे लगती हो नहीं आपको क्या चाहिए ठीक है तो यह चलती हूं आपको पर दिवान सेट की दरफ और आप देखना आप फुर बिसाइड की दोर्ट करना मिधोलदुल्र कि आपको क्रुबाई करना है कि नहीं करना है और प्राडिकक वीडियों को कैसा लगता आै तो यह है दीवान सेट मेरा Um glacis world मैं बिल्ला छटे का बीशाया है अं आप देख सकते हो ओके देख सकते हो इसके कपड़ा है कपड़े का कलर वगएर नहीं गया है जैसा था यह थोड़ा से डार्क मस्टर्ड टाइप का है इसमें आपको थोड़ा से लाइट दिख रहा होगा लिए एक शेड डार्कर है यह यह लाइट आफ करने के बाद भी यह एक शेड लाइड देख सकते हो ओके यह थोड़ा सा लाइट कलर है हां और इसमें आपको यह दो कुशन ब्लॉस्टर सेट जोते जैसे अधरिस मेले थे वैसे की वैसे ही है खराब नहीं हुए वाश करने में इसके कपड़े में कोई फरक नहीं आया है और कलर वेगर भी इसका नहीं गया है तीन मु कुशन कवर में आपको दिखाना चाहूं और पीछे से चेन वेगरा इसमें था तो चेन आप देख सकते हो जैसा था वैसे का वैसा ही है यह सेकंड वाले का चेन आप यह थार न वन को तो यह आई सका चेन था यह से था वैसे ही मिला था रसी को देख सकते हो जैसे में एक्ट्प नहीं है अथ प्रवाइब नहीं से खराब नहीं हुआ है एक दम अच्छा है आप इसी मंगा सकते हूं और कलर की बात करों तो इसका बिल्कुल भी नहीं है जैसे कलर मुझे मिला था वैसा ही कलर है और इसमें और भी कई कलर में शेड आपको मिल रहेंगे मेरे पहले वाले वीडियो पर आप जाना उसमें आपको जो भी शेड अवलेबिल है उसमें दिखाए है तो उस वाले वीडियो पर मैं उसका लिंग और देखना उस वीडियो पर कि कौन कौन से शेड अवलेबिल है आप जो भी आपको शेड चेया आप मंगा सकते हो और इस श करके अवचे से बखाता है थो तो कुछछ लोग को ना अच्छ लग तो कुछ लोग लुत कर दो है कि यह पसंद है कुछ लोट ग्रहर है और मेरे हजबन को अ नहीं verändert आप अपने कोर्डिंग मंगा सकते हो और इस नियुक्त है तो यह रहा है उसे एक चेट मस्टर्ड कलर में बहुत अच्छी शाइन है वह आप मंगा सकते हो यह याद नहीं है तब इस वीडियो पर जाना लिंक डिस्क्रिप्ट्रिप्स में में मेंशन कर दों कि वहां से जाके आप चेक आउट कर सकते हो और देख सकते हो तो यह था इसका ओरिजिनल आफ्टर वाश आप देख सकते हो यह कैसा है चलो तो आपको अच्छा लगा होगा तो हेलो फ्रेंड्स आपने देखा आपको अच्छा लगा होगा और इस दिवान सेट का रिव्यू मैं आप से आफ्टर 6-7 मन्त बात कर रही हूं यह एकदम मैंने वाश कर लिया है और कि यह एक बार नही के बाद इसकी शाइनिंग देख सकते हो इसकी शाइनिंग है और जैसा मुझे प्रोडेक्ट्स रेसी वहा थो वैसा ही है तो यह अच्छा है आप इसे बाय कर सकते हो और आप वीडियो हेल्फूल लगा होगा अगर अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक करना सब्सक्राइ करना सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब करना बाई